तो दोस्तों एक टीवी में यहां पर एक प्रॉब्लम हो चुगा है कि प्रॉब्लम एक्चुली टीवी में नहीं है में मेरे पास एक USB पेंड रहा है ठीक है इसमें मैं टीवी में यहां पर इंसर्ट कर रहा हूं तो यह शो नहीं कर रहा है तो आपके टीवी में भी यह दूसरा पेंडराई है वो यहां पर शो करता है ठीक है तो एक पेंडराई नहीं दिखाता है एक दिखाता है तो एक पेंडराई जो शो नहीं करता है उसको हम कैसे यहां पर टीवी में लगा कर उसका जो डाटा है या फिर उसमें जो मूवी है दोस्तों यहां पर देख सके इ पेंडर हमें computer system में दिखाता है आपको आपका Windows 7 10 कौन सा भी laptop हो computer हो उसमें इसको insert कर लेना है तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस प्रकार से इसका एक file system होता है हमारे pen drive का ठीक है तो इस फैट यह जो फाइल सिस्टेम है कभी कभी टीवी में यहां पर शो नहीं होता तो सबसे पहले आपको करना यह है कि इसमें जितने भी फाइल से इनको copy कर लीजे इनका हम backup बनाने वाले हैं ठीक है क्योंकि हम इसको फार्मेट करने वाले हैं और फार्मेट करने के बाद दोस्तों इसका जो file system होगा वह हम यहां पर fat32 अगर fat32 काम नहीं करता है तो आफ एंटीए पे इस भी try कर सकते हो तो मैंने desktop पर एक folder बना लिया है उसमें फाइल सब यहां पर मैंने paste कर दी है और इसका में नाम भी यहां पर backup कर लेता हो क्योंकि मुझे यहां पर समझने में आसा नहीं होगी तो यह जो सब files है दोस्तों यहां पर मैंने backup ले लिया है तो आपको भी यह problem solve करने के लिए backup लेना पड़ेगा इस PC में जाएंगे और जहां पर हमारा pen drive है उस पर right click करने के बाद दोस्तों हम format इस option पर click करने वाले हैं तो जैसे हम format पर click करेंगे तो यहां पर एक इस प्रक problem solve नहीं होता है तो आप NTA PSB ले सकते हो यहां पर बाकिया आपको कुछ नहीं करना है यहां पर quick format रहना है देना है और start पर click करना है तो हमारा system क्या करेगा ठीक आपको एक बार format करें कि नहीं इस प्रकास से पूचेगा तो आपको ok पर click करना है तो हमारा system में वो क्या CD player है आपके कार में कोई player है तो उसमें भी ये FAT32 support कर देता है तो यहाँ पे जो भी files हमने यहाँ पे backup ली है उनको फिर से हम क्या करेंगे इनको यहाँ पे cut करेंगे या फिर send to pen drive में इसको हम फिर से copy करेंगे अब जबकि pen drive में ये files दोस्तो copy हो जाएंगी तो दोस्तो यहाँ पे देख सकते हो files हमारे यहाँ पे pen drive में copy हो چुकी है अब pen drive में copy होने केबाद दोस्तो हम इसको securely यहाँ पे remove करेंगे ठीके pen drive को इस प्रकार से हम remove करेंगे और pen drive को remove करने के बाद अब फिर से मैं आपको दिखाना चाऊंगा TV में यहाँ पे मैंने TV पर ठीके मैं इसको फिर से यहाँ पे insert कर देता हूँ जो pen drive हमारा यहाँ पे काम नहीं कर रहा हूँ तो यहाँ पे insert हो जाएगा insert होने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए गनेश इस प्रकार से यानि मैंने मेरे pen drive को नाम यहां पर दिया हुआ है तो यह pen drive दोस्तों यहां पर run हो जाएगा ओके और जिसना भी data है दोस्तों आप इस प्रकार से आप read कर सकोगे ठीके तो आपको सखाली file system को यहां पर change कर देना है